एलविश यादव यारों के यार है इस बात को उन्होंने एक बार फिर से सावित कर दिया है भी उनके दोस्त को उनकी जरूरत हो और वो ना आए ऐसा हो नहीं सकता अक्सर कहते नजर आते हैं एलविश यादव की उनके लिए भाई चारा उन टॉप है और ऐसे में जब उनके जिल्री दोस्त लवकेश काटारियों को उनकी जरूरत है तो वो उनके लिए वोट अपील ना करें ऐसा भला कैसे हो सकता था बिग बॉस ओटीटी सीजन 3 में इन दिनों लवकेश काटारिया नजर आ रही है जो एलविश यादव के काफी अच्छे दोस्त है उनके भाई की तरह है तो इस बीच अब second last eviction है जिसमें लवकेश काटारिया भी नॉमिनेटेड है अपने दोस्तों के साथ तो एलविश यादव ने अपनी एलविश आर्मी से लवकेश काटारिया के लिए वोट्स मांगे है उन्होंने अपने इंस्टाग्राइम पर एक वीडियो शेयर किया और बताया कि वोटिंग लाइन कब तक खुली हुई है कब वोट करना है और कब तक वो खुली रहेंगी इस बात को एलविश ने अपने फैंस के साथ शेयर किया जिसके बाद अगर हम वोटों की गिंती की बात करें तो बहुत लवकेश कटारिया, शिवानी कुमारी और विशाल पांडे इन तीनों की ही वोटों की गिंती में एक इजाफा हुआ है लेकिन उसके अंदर लवकेश कटारिया के वोट काफी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे है पर आपको बता दे कि लवकेश कटारिया बिग बॉस के घर में काफी अच्छे से खेले है लोगों को पहरे लगा था कि वो सिर्फ अलविश आर्वी के भरोसे आ रहे है लेकिन जब उनका गेम देखा गया तो कहीं न कहीं बिग बॉस के हिसाब से तो उन्होंने खेला है बिग बॉस के घर में उन्होंने अपनी अलग जगा बनाई अलविश के दोस्त के अलावा एक अपनी खुद की इमिज बनाकर निकलेंगे लवकेश काटारिया ये फैंस का कहना है और अब यहाँ पर जब अलविश के वोट अपील सामने आ चुकी है तो यहाँ लवकेश काटारिया का एविक्ट होना तो बनता ही नहीं है तो कहीं न कहीं खबरों के माने तो लवकेश काटारिया तो इस बार शाद अविक्शन से सेव हो जाएंगे क्योंकि जियो सिनमा से एक गलती हो गई थी जियो सिनमा ने एक पोस्ट किया जुसमें उन्होंने वोट्स के बारे में बताते हुए जो फोटो फोस्ट की वो विशाल पांडे की थी और विशाल पांडे की जो वो फोटो थी उसके नीचे मैंशन था एविक्टेड तो क्या ये गलती थी या फिर कोई स्क्रिप्टेड रियालिटी इसके लिए फैन्स ने जियो सिनमा को भी काफी ज्यादा लताड़ा है लेकिन इस भी जब रिजल्ट क्या रहता है ये देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही आपका इस पगय क्या को जै कियाना कॉमेंट सेक्शन में बताएएएएएएएएएएएएए